केसर का फूल दुनिया भर में सुगंधित फूलों में से एक है, जिससे मसाला केसर बनता है। यह तीन लाख रुपए प्रति किलोग्राम बिकता है। यह महँगा इसलिए क्योंकि एक पाउंड केसर निकालने के लिए लगभग सत्तर हजार फूलों की आवश्यकता होती है। आप लोगों को लकड़ी के हैंगर्स देखकर यही लगता होगा कि ये भी दूसरे हैंगर्स जैसे ही है, सिर्फ थोड़ा अच्छा और अलग दिखने के लिए ऐसा बनाया गया है। तो आपको बता दें कि ये वुडन हैंगर्स देवदार की लकड़ी से बनाए जाते हैं और देवदार की खुशबू से कोई भी कीड़े सामने नहीं आते। यही कारण है कि महँगे कोट या दूसरे कपड़ों के साथ वुडन हैंगर्स दिए जाते हैं ताकि कीड़े आपके कपड़ों को खराब ना करें। जब आप बहुत तीखा खाते हैं तो आपको ऐसा महसूस होता है कि आपका मुँह और जीभ जल रही है। ऐसा इसलिए है क्योंकि मिर्च में एक यौगिक कैप्सेसिन होता है। यह यौगिक आपके दर्द रिसेप्टर्स को चकमा देता है, जिससे ब्रेन को संदेश जाता है कि जीभ दर्द में है और जल रही है। यह केवल मेंटल रिएक्शन है क्योंकि वास्तव में जीभ नहीं जल रही होती, बस आपके ब्रेन को ऐसा लग रहा होता है कि जीभ जल रही है। क्या आप जानते हैं कि जापान में किट कैट चॉकलेट 400 फ्लेवर के साथ बिकती है और इन चॉकलेट्स का बच्चों के एग्जाम से बहुत बड़ा संबंध है?
डू you know जब प्यास लगे आप इस पानी के बुलबुल को खोलकर मुँह में पानी डाल सकते हैं या सीधे इसे खा सकते हैं। इस पानी के बुलबुल को ओहो नाम दिया गया है। ये एक ऐसा पदार्थ है जिसे बुलबुले का आकार देकर उसमें पानी भरा जा सकता है।
अक्सर लोग किसी की छींकने पर गॉड ब्लेस यू कहते हैं, लेकिन बहुत से लोग ऐसा क्यों कहते हैं वे खुद नहीं जानते। दरअसल जब हम छींकते हैं तो हमारा दिल एक मिलीसेकंड के लिए काम करना बंद कर देता है और इसीलिए उसे गॉड की ब्लेसिंग्स दी जाती है ताकि उसे कोई प्रॉब्लम ना आए। डिड यू नो आर्माडिलो की नजर कमजोर होती है और ये अपने शिकार को सूंघ कर पहचानते हैं। एक मादा आर्माडिलो अपने जीवन काल में चौवन बच्चों को जन्म दे सकती है। यही वजह है कि इनकी तेजी से आबादी बढ़ती है। हार्पी ईगल दुनिया के सबसे ताकतवर और सबसे बड़े शिकारी पक्षियों में से एक है। इस पक्षी की आँखों की नजर इंसानों से आठ गुना तेज होती है, इसलिए तो ये एक इंच से भी छोटे शिकारी को 650 फीट दूर से देख सकते हैं। यह पक्षी अपने चेहरे की डिस्क के पंखों को उल्लू की तरह इच्छानुसार नीचे या ऊपर उठा सकता है।
क्या आप जानते हैं कि यदि आप नल के पानी से आइस क्यूब्स बनाएँगे तो वे सफेद होंगे और यदि आप उबले हुए पानी से बनाएँगे तो ये ट्रांसपेरेंट होंगे। Do you know Don Pablo Escobar एक ऐसा व्यक्ति था जिसने दो मिलियन यूएस डॉलर सिर्फ इसलिए जला दिए थे क्योंकि उसके पास लकड़ी की कमी थी और उसकी बेटी को ठंड लग रही थी। लायर बर्ड संसार के सबसे सुंदर पक्षियों में से हैं जो केवल ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है।
यह नकल करने में बड़ा ही एक्सपर्ट है। यह दूसरे पक्षियों के गाने, कुत्तों के भौंकने तथा कारों के हॉर्न की आवाज की भी नकल कर लेता है और यह सीटी की आवाज भी निकालता है।
Do you know Japan में परीक्षा से पहले हर तीन में से एक बच्चे को किट कैट दिया जाता है। इसकी वजह बहुत दिलचस्प है। जापानी भाषा में किट कैट को किटो काटो बोला जाता है। यह इस तरह बोला जाता है जिससे कि सुनने में किट्टो कात्सु लगे, जिसका मतलब होता है कि आप निश्चित रूप से जीतेंगे।
पिग्मी मार्मोसेट काफी छोटे बंदर होते हैं जो अपना सिर 180 डिग्री तक घुमा लेता है। इस बंदर को लोग करोड़ों रुपए खर्च कर कर खरीदते हैं। क्या आपको पता है कि हमारा चाँद पृथ्वी से हर साल 3.78 सेंटीमीटर दूर जा रहा है? घोड़े अपने मुँह से सांस नहीं ले सकते हैं और वे खड़े होकर सो सकते हैं। घोड़ों की सुनने की शक्ति बहुत अच्छी होती है। वे 360 डिग्री तक के एरिया को देख सकते हैं।
Do you know the president tree दुनिया का सबसे बड़ा पेड़ माना जाता है और यह पेड़ लगभग 275 फीट लंबा है। लगभग 3400 वर्ष पुराना यह पेड़ आज भी खड़ा हुआ है। इस विशाल पेड़ को लोग दुनिया भर से देखने आते हैं।
डू you know पीले रंग को हर मौसम में आसानी से देखा जा सकता है, चाहे वो बारिश, फॉग सीजन या कोई भी सीजन हो, पीले रंग की विजिबिलिटी बेहद अच्छी होती है।
Do you know Norway की जेलों में कैदियों को इंटरनेट की सुविधा मिलती है और यहाँ सबसे बड़ी सजा बस 21 साल की कैद है।
जैकोबिन कोयल यानी चातक एक ऐसा पक्षी है जो सिर्फ और सिर्फ बरसात का ही पानी पीता है। इसे पपीहा भी कहा जाता है। डू you know पपीहा पक्षी की अनोखी बात यह है कि ये अपने अंडे दूसरे पक्षियों के घोंसले में देता है। हॉर्नबिल पक्षी बंदरों को शांत रहने में मदद करते हैं, क्योंकि ये पक्षी उन कीड़ों को खाते हैं जो उन्हें परेशान करते हैं, और बदले में जब बंदर इंसानों को देखते हैं तो वे पक्षियों को चेतावनी देते हैं, और इस तरह हॉर्नबिल बंदरों के अच्छे दोस्त होते हैं और वे एक दूसरे की मदद करते हैं।
Do you know ghost orchid के सफेद फूल अस्पष्ट रूप से भूतियाँ दिखते हैं और वे पत्ती रहित पौधे द्वारा बनाए गए भ्रम के कारण जंगल में मंडराते हुए प्रतीत होते हैं। घोस्ट ऑर्किड जून और अगस्त के बीच खिलता है, आमतौर पर साल में सिर्फ एक बार, लगभग एक या दो हफ्ते के लिए, या हो सकता है कि यह साल भर के लिए न खिले।
डू you know gallium एक ऐसा मेटल है जो रूम के टेम्परेचर पर आपके हाथ पर पिघल सकता है?
Do you know secretary bird Africa का मूल निवासी है और घास के मैदानों में रहता है। ये पक्षी उन इलाकों में अधिक पाए जाते हैं जहाँ अधिक संख्या में सांप होते हैं। हालाँकि ये पक्षी अपना अधिकांश समय जमीन पर शिकार करने में बिताते हैं, लेकिन ये उड़ने में भी अच्छे होते हैं।
आपने कभी सोचा है कि आखिर स्कूल बस का रंग पीला ही क्यों होता है, कोई दूसरा कलर क्यों नहीं? स्कूल बस का पीले रंग के होने में खास वजह है। दरअसल लाल रंग के बाद पीला रंग एक ऐसा रंग है जिसे हम आसानी से काफी दूर से भी देख सकते हैं।
वुडपेकर एक सेकंड में करीब 20 बार चोंच मारता है, फिर भी इसकी चोंच नहीं टूटती है। वुडपेकर की चोंच काफी मजबूत और नुकीली होती है। यह एक हथौड़े की तरह होती है। यह अपनी चोंच से पेड़ की छाल को तोड़ देता है। यह चोंच को तने के एक ही बिंदु पर बार बार मारता है, जिससे वहां सुराख हो जाता है। जब यह पक्षी अपनी चोंच को पेड़ के तने पर मारता है तो इसकी आवाज दूर तक सुनी जा सकती है।
हमारे सौर मंडल का सबसे ठंडा ग्रह नेपच्यून है, जिसके सतह का तापमान माइनस दो सौ डिग्री सेल्सियस है।
डू you know दुनिया में अब तक की सबसे लंबी सर्जरी 2001 में 20 डॉक्टरों की एक टीम ने सिंगापुर जनरल अस्पताल में की थी। इसे पूरा करने में 103 घंटे का वक्त लगा था, यानी ये चार दिनों तक चली थी। क्या आप जानते हैं कि खरगोश के कान एंटीना की तरह काम करते हैं? ये एक बार में दो तरफ से आने वाली आवाजों को सुन सकते हैं और खरगोश के दांत हमेशा बढ़ते ही रहते हैं, तभी तो उन्हें हमेशा कुछ न कुछ कुतरते रहना पड़ता है। क्या आप जानते हैं कि पासपोर्ट अप्लाई करने के लिए पासपोर्ट साइज फोटो की जरूरत होती है जो बिना किसी चश्मे और टोपी के खींची गई हो? इसके अलावा आपके बाल आपके चेहरे या आपके कानों को नहीं ढक रहे हों, और यदि आपने अपने चेहरे पर नया टैटू बनवाया है या आपके चेहरे पर कोई सर्जरी हुई है तो आपको नया पासपोर्ट बनवाना होगा। Do you know axolotl अपने दिमाग के कुछ हिस्सों को दोबारा पैदा कर सकता है। इसके साथ ही ये रीढ़ की हड्डी, दिल और हाथ पैर भी रीजेनरेट करने की क्षमता रखता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि यदि इसके दिमाग का एक बड़ा हिस्सा निकाल भी दिया जाए तब भी ये इसको दोबारा से विकसित कर सकता है। डू you know Norway देश में कोई भी व्यक्ति अपनी कमाई को छुपा नहीं सकता। यहाँ का टैक्स डिपार्टमेंट हर नागरिक की कमाई को अपनी वेबसाइट पर डाल देता है ताकि उसे हर कोई देख सके। Do you know Devdas film Dev का किरदार निभाने के लिए सबसे पहले सलमान खान को पसंद किया गया था, लेकिन सलमान के दूसरे फिल्मों में व्यस्त होने के कारण ये रोल शाहरुख खान को दे दिया गया। क्या आपने एस्केलेटर के किनारों पर लगे ब्रिसल्स पर ध्यान दिया है? आपको बता दें कि एस्केलेटर पर ब्रिसल्स इसलिए बनी होती हैं ताकि लोग किनारों से उचित दूरी बनाकर रख सकें और उनके शू लेसेस, दुपट्टा, साड़ी आदि एस्केलेटर के किनारों पर न अटके और दुर्घटना से बचा जा सके। इस देश का नाम नॉर्वे है। नॉर्वे जहां एक तरफ दुनिया के सबसे अमीर देशों में शुमार है, तो वहीं तह दुनिया के सबसे खूबसूरत देशों में भी शामिल है। यहां की प्राकृतिक सुंदरता ऐसी है कि यहां घूमने के लिए दुनिया के हर कोने से लोग आते हैं। यहां ऐसे ऐसे अद्भुत नज़ारे देखने को मिलते हैं जो शायद ही कहीं दिखेंगे।
Do you know northern lights प्रकृति की खूबसूरती को दिखाती है। इन्हें पृथ्वी के सबसे बड़े लाइट शो के तौर पर माना जाता है। अभी तक ये नहीं मालूम था कि आखिर वो क्या वजह है जो नॉर्दर्न लाइट्स को पैदा करती है। आपने पार्क और म्यूजियम में घोड़ों पर बैठे योद्धाओं की मूर्तियां देखी होंगी, लेकिन आपने कभी नोटिस किया है कि इन स्टैट्यूज में कुछ घोड़ों की टांगें ऊपर ऊंची होती हैं और कुछ की चारे टांगें जमीन पर ही होती हैं। यह मूर्ति का कोई डिजाइन नहीं होता, बल्कि इसके पीछे एक कारण है और वह है कि घोड़ा जिसके अगले पैर ऊपर की ओर होते हैं, इसका मतलब है कि इस घोड़े पर बैठा योद्धा युद्ध में मरा है, जबकि जिस घोड़े के सभी पैर जमीन पर होते हैं, इसका मतलब है कि योद्धा स्वाभाविक रूप से मरा है। डू you know एक मादा मकड़ी एक बार में तीन हजार से ज्यादा अंडे दे सकती है और इसके एक अंडे में मनुष्य से चार गुना ज्यादा डीएनए होता है। मकड़ी के खून का रंग नीला होता है क्योंकि इनके खून में लोहे की जगह तांबा पाया जाता है। आखिर शनि ग्रह पर इंसान क्यों नहीं रह सकते हैं? दरअसल शनि ग्रह पर 1800 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलती हैं। यह पृथ्वी पर चलने वाली हवाओं से पांच गुना अधिक तेज हैं। शनि ग्रह का औसत तापमान माइनस एक सौ अठहत्तर डिग्री सेल्सियस के आसपास रहता है। ऐसे में यहां इंसान बसने की सोच भी नहीं सकता। Do you know Dead Sea पृथ्वी पर सबसे खारे पानी में से एक है। इसमें सामान्य समुद्री जल की तुलना में लगभग 10 गुना अधिक नमक है और इसमें लोग आसानी से तैर सकते हैं। डेड सी 306 मीटर गहरी है और इसमें कोई भी जीव जंतु नहीं पाए जाते। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो ऐसे ही मजेदार फैक्ट्स जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।